जब तुम किसी की problem को solve करोगे जो वो खुद नहीं कर सकता तो तुम्हारा भी number आएगा तुम्हारी भी problem है जो तुम खुद solve नहीं कर सकते Amen अगर तुम दूसरे की life को easy करोगे तुम्हारी खुद की life easy होगे जो Christian प्रार्थना में पीछे और Giving में पीछे वो कभी अपनी लाइफ में तरक्की नहीं ले सकता उसकी तरक्की आधी, अधूरी और टेंजर में, खत्रे में को यह कभी भी शैतान उसमें अटेक करेगा और खतम करतेगा अगर आप Giving में हैं, अगर आप Prayer में हैं तो बाइबल कहती है, वो विद्वा जो मर गई और पत्रस वहां पे गया तो लोग उसे कपड़े दिखाने लगे देख इसने हमारे इसलिए क्या क्या किया उस Giving के कारण उस विद्वा को उठाया गया आप जानते हैं, आपके घर के, अगर आपने पिछले दिनों में वो अब NGO चला रहा है काम कर रहा है तो उसने टिस्ट소리 में दी कि मैं डोकर के पास एक दिन मैं किसी मरीऺ के दानतो को साफ कर रहा था और मुझे दुंडला दिखाई दिय और जब मैं डोकर के कास गया दॉक्ट ने का कि आपको तो यह फलानी फलानी आखो की बीमारी उसने का मुझे कैसी हो सकती। दकटर का आपके एंशेंट। आपके किसी पिछोकड़ तो आपके किसी बुडे बुजुरुग को रही होगी। और वह जीन आपने रहता हैं, लेकिन लिए जीन जिन्दा हो जाता और बिमारी जिन्दा हो जाती। किसी कोई शुगर और डॉक्टर बोलते हैं, आपके दादा को शुगर है क्या, आपके बाप को है क्या, हाँ है उनको, लेकिन मैं तो मीठा नहीं खाता हूँ, मैं तो कोई काम नहीं करता हूँ, मैं तो स्मोकिंग नहीं करता हूँ, अलकोहल नहीं लेता हूँ, आपके दादा और पढदादा से आपको ये शुगर और ये कैंसर आया आप जानते हैं जो प्रार्थना करने वाला व्यक्ति है वो इन जनरेशनल कर्सिस से हमेशा आजाद रहता और बाहर रहता है आपको मैं बताता हूँ ये इतने पावरफुल है अगर आप इनकी पावर नहीं समझेंगे आप कभी तोड नहीं पाएंगे आपको मैंने समझाया प्रार्थना क्यों जरूरी और गिविंग क्यों जरूरी अब मैं आपको बताता हूँ कि इनसे होता क्या है अब अबरहम अपनी लाइश में परमेशों से सारी आशिशों और बरकतों को लेता है लेकिन उसकी पत्नी लंबे समय तक बांज रहती अब उस बांज पत्नी के एक बेटा होता है जिसका नाम इजहाक है अब इजहाग जब बड़ा होता है उसकी पत्नी 20 साल बांज रहती है सेम पावर ने जो अब्रहाम को फॉलो कर रहे थी इजहाग को फॉलो किया सेम पावर क्रिश्चन होने के बावजूद, यहूदी होने के बावजूद क्योंकि आत्माई कभी भी मरती नहीं आत्माई एक परस्नेलिटी है जो आपके बाव गाता को जो तंग कर रहे थी आपने एक टेस्टमनी सुनी हो की थोड़े दिन पहले कि मेरे घर में किसी को पैरलाईज हुआ और उसकी देथ हो गई फिर मेरे ससुर की देथ हो गई फिर मेरे जेट की देथ हो गई फिर मेरे देवर की देथ हो गई अब वो सेम अटेक मुझे हुआ और जिस दिन मैं चर्च में आई परमेश्वर ने मुझे हील किया और आज मैं पैरलाईज से आजाद हूँ और उसके बाद कभी अटेक नहीं हुआ ये आत्मायं जो हैं आप जितने मर्जी अच्छे हो अच्छे कर्मों वाले भी हो ये आप को छोड़ती नहीं जब तक आप परमेश्वर में प्रार्थनाओं के साथ और फाइर के साथ इनका मुकाबला नहीं करते आप जितने मर्जी बैचारे क्यु नहीं हों आपने फुल टाइम किसी का दिल न दुखाया हो, कोई बुरा काम न किया हो, ये आपको कभी नहीं छोड़ती, जब तक आप ये नहीं समझते, कि ये दुष्ट आत्म हैं, ये तरस नहीं खाती, मुझे गुसे के साथ, फायर के साथ, प्रेयर के साथ, इनको अपनी जिंदगी करनी शुरू करते हैं, जो वंशो के श्राब उसका पीछा कर रहे हैं, जो बाप जादाओं की दुष्ट आत्मा हैं, जो उनके साथ थी, उनका पीछा करती हैं, जब तेरा पीछा करती हैं, आपको ये मालूम होता है, कि जब आप प्रेयर में उनको टांटते हैं, आप प्र कि आप जादाएं के जिंदेगी में रहे क्योंकि बाउन कृिश्चन होना आपकी जीत की करन्टी नही बलकि प्रार्थनावले कृिष्चन जीवित क्रिष्चन आपकी जीत की गरंटी है बकृतकी के आप हृलियो tha झोर से भूलो हालेलुया जोर से, जोर से, जोर से आप समझ रहे हैंե मरी बात को आप समझ रहे करें नहीं हाँ जब आप प्रार्थना शुरू करते हैं वंचो के शुराब जो आपकी फैमλιस जलते आरे हैं जो डाइवोस आपकी नानी ने जहल है आपकी मम्मी ने जेल है, जो अब आपके उपर कपजा कर रहा है, बावजूद इसके कि आप सुन्दर है, बावजूद इसके आप में कोई कमी नहीं, आपने जानते हैं वो दुष्ट आत्म हैं, जो नाश करने के लिए, घात करने के लिए, और नश्ट करने के लिए, चुरा अपको ये बात मालूम होनी चाहिए। आपकी प्रार्थना वाला जीवन आपको वंशों के श्रापों से उन आत्माओं से आपको प्रेक्टिकली अलग करता है। सिर्फ शब्दों से नहीं। आपकी giving प्रेशर डालती है उन प्रेयर्स के साथ कि आपको खेंच के उन बैट उस पाश से आपको आजाद करके आपको अगले लेवल पर शिफ्ट किया जाए। गिविंग ये करती है आपकी लाइफ पे प्रेयर्स आपको डिस्कोनेक्ट करती है और प्रार्थन और गिविंग और भोना आपको शिफ्ट करता है अगले लेवल पे और शैतान की ये इच्छा होती आपको एक लेवल पे रखा जाए उसका ये प्लैन होते हैं आपको next लेवल पे ना जाने दिया जाए उसका ये प्लैन है लेकिन प्रेयर आपको शैतान से disconnect करती और giving और भोना आपको अगले लेवल के उपर shift करता है जहां से शैतान फिर आपको पकड़ नहीं पाता है अगर आप इन्हीं चीज़ों भी लगे रहें और बने रहें तो हूँ परमेश्वर के दास के द्वारा टीचिंग्स को सुनने के लिए अनौस्मेंट्स और अपडेट्स को जानने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि जब भी कोई नई अपडेट हो तो आप सबसे पहले जान सकें